थोड़ी देर बाद सुप्रीम कोर्ट में दिल्ली के deputy cm Manish Sisodia की याचिका पर सुनवाई होगी। सीसोदिया ने सुप्रीम कोर्ट से जमानत मांगी है। कल दिल्ली के rouse avenue court ने सीसोदिया को पाँच दिन के सीबीआई रिमांड पर भेजा था, जिसके बाद सीबीआई आज उनसे पूछताछ कर रही है। लेकिन सीसोदिया के वकील आज सुप्रीम कोर्ट पहुँच गए। सुप्रीम कोर्ट शुरू में उनकी सुनवाई के लिए नहीं तैयार था, उनकी याचिका पर सुनवाई के लिए तैयार नहीं हुआ सुप्रीम कोर्ट। लेकिन सीसोदिया के वकील के दलील के बाद इस पर सुनवाई के लिए सुप्रीम कोर्ट राजी हो गया और तीन बजकर पचास मिनट वो वक्त बताया जा रहा है जब ये सुनवाई होगी। गौनिका अरोड़ा सुप्रीम कोर्ट से सीधे हमारे साथ जुड़ रही है, उनके पास चलते हैं। गौनिका, क्या अपडेट और कितने देर में सुनवाई शुरू होगी?
देखिए, अभी कॉन्स्टिट्यूशन बेंच का एक मैटर चल रहा था, शिवसेना का जो डिस्क्वालिफिकेशन का विधायकों का मैटर है वो फिलहाल उस पर सुनवाई हो रही थी और अब उस पर जस्ट अभी सुनवाई खत्म हुई है। अभी जजेस कुछ देर का ब्रेक लेंगे, हो सकता है पांच मिनट का ये ब्रेक हो, और उसके बाद जब जो तीन जजेस की बेंच है जो सुबह मुख्य तौर पर बेंच बैठी थी वही इस मामले की सुनवाई करेगी। फिलहाल पांच जजेस की बेंच इस जो कॉन्स्टिट्यूशन मैटर था उसको सुन रही थी, अब वो बेंच उठ चुकी है। अब उसके बाद लगभग पांच मिनट का वक्त लग सकता है जब जजेस हाईटी के लिए उठे और उसके बाद इस पूरे मामले पर यानी कि Manish Sisodia की याचिका पर सुनवाई होगी। तो हो सकता है कि पांच मिनट का वक्त शायद और, और ज्यादा लग जाए, तो लगभग हम कहें तो तीन पचपन या चार बजे तक ये मामले की सुनवाई शुरू होगी, तो सिर्फ पांच से दस मिनट का विलंब हो सकता है। लेकिन Manish Sisodia की तरफ से अभिषेक मनु सिंघवी पेश होंगे। अभिषेक मनु सिंघवी लगातार Manish Sisodia को डिफेंड भी कर रहे हैं, इससे पहले भी कई मैटर पर, और इसके अलावा अभिषेक मनु सिंघवी ने ट्वीट भी किया था जब Manish Sisodia की गिरफ्तारी हुई थी, उसको भी उन्होंने गलत बताया था। हालांकि उस पर उन्होंने कहा था कि उनके क्लाइंट है, वो उस पूरे मैटर पर पॉलिटिकल व्यू या कांग्रेस का व्यू नहीं दे रहे, वो सिर्फ उनके क्लाइंट है, उसी को लेकर वो अपना व्यू दे रहे हैं क्योंकि वो उनके वकील रहे हैं, और इसीलिए अभिषेक मनु सिंघवी को ही आम आदमी पार्टी ने हायर किया। और अभिषेक मनु सिंघवी अब Manish Sisodia का केस रिप्रेजेंट करेंगे, कोर्ट में दलीलें रखेंगे कि आखिर क्यों सीबीआई ने जो अरेस्ट किया है Manish Sisodia को वो गलत है। और जो एलजी वाली बात कल उठी थी कि एलजी ने ही क्लियरेंस दिया था जो शराब नीति है उसको लेकर, और एलजी ने ही केस दर्ज करवाया, तो जो जिस शख्स ने क्लियरेंस दिया वही शख्स बाद में कंप्लेनेंट बन गया, वो सवाल भी यहाँ पर उठाया जाएगा, उसका रेफरेंस भी यहाँ पर कोर्ट में जरूर दिया जाएगा। उसका जवाब हालांकि कौन देगा, क्या सीबीआई आज कोर्ट में पेश होगी या फिर सीबीआई को सिर्फ नोटिस जारी किया जाएगा, और क्या Manish Sisodia को कोई एंट्रीम रिलीफ दिया जाता है, और अगर सीबीआई की तरफ से कोई पेश होगा तो सीबीआई अपना केस कितने स्ट्रांग तरीके से रखेगी, क्योंकि कल जब इनिशियल रिमांड ली गई थी तो इनिशियल रिमांड में सिर्फ और सिर्फ ये कहा गया था इनिशियल रिमांड में कि कोर्ट की सिर्फ शुरुआती फैक्ट्स रखे गए थे कि प्रॉफिट मार्जिन है, उस प्रॉफिट मार्जिन को लेकर बात हुई थी कि प्रॉफिट मार्जिन कैसे बढ़ गए, तो उस चीज पर सुनवाई सीबीआई ने अपने फैक्ट रखे थे।
जी।
तो ज्यादा इलेबोरेटेड फैक्ट्स सीबीआई ने नहीं रखे थे कि क्या क्या उनको इन्वेस्टिगेशन में मिला, क्या अब तक उनको रिकवर हुआ, क्या रिकवरी और की जानी है, ये सारी चीजों को अगर सीबीआई आज रखता है।
बिल्कुल, यानी कि गौनिका बहुत ज्यादा वक्त नहीं बचा है। जज जब दोबारा बैठेंगे तो इसी मामले की सुनवाई होगी, क्योंकि पहला मेंशन इसी याचिका को किया गया है।
india tv हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।